अगर आपको बिताने वाला हूं कि अगर आपकी सिलाई वाली मिशीन के गास की टाइमिंग और शिटल की टाइमिंग खड़ाब हो चुकी है तो आप उसको किस तरीके से ठीक कर सकते हैं तो यह सब मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं कि अगर आपके गास की टाइमिंग खड़ाब हो चुकी है अगर आपका गास हल चुका है या आगे पीछे हो चुका है तो आप उसको किस तरीके से ठीक कर सकते हैं तो इस वीडिय अजल्द पहुंच सके तो टैम्स आया कि बगार चलते हैं दोस्तों विडियो उपतर आपने सबसे पहले अपनी मिशीन का बूट भी उतार लेना है और निडल पर लेनी और यह वाली प्लेट भी उतार लेनी है सबसे पहले आपने मिशीन का बूट का यह वाला पेच लोज कर करके आपने अपनी मिशीन का बूट उतार लेना है तो यह जो पेच लगा है यह आपने लोज कर लेना है यह वाला पेच लोज करके आपने बूट को इस रिकेस उतार लेना है बूट को उतारने के बाद आपने यह जो पेच लगा है यह वाले पेच आपने लोज कर लेना ह पेच को लोज करके आपने नीडल प्लेट को भी उता लेना है फिर आपने ये वाला पेच लोज करना है ये पेच लोज करने के बादा आपने नीडल प्लेट की ये वाली प्लेट फिर सबसे पहले आपने ये वाली प्लेट उतार लेनी है उतार कर फिर आपने ये वाली नीडल प्लेट बार निकाल लेनी है तो आपको सबसे पहले मैं यह बताता हूं कि आपने गाज की टैमिंग किस तरीके से चेक करनी है गाज को किस तरीके से चेक करना है कि गाज की टैमिंग फराब है या ठीक है तो आपने सबसे पहले अपनी मशीन को गुमा कर गाज को बिलकुल नीचे का लेना यहां पर जहां पर जब नीचे हो बिल्कुल नीचे है यहां पर आपने मिशीन को रोक लेना है रोक कर आपने मिशीन को इल्टा कर लेना है इस तरीके से मिशीन को उल्टा करके आपने यहां से यह चेक करना है कि जो यह वाली सुही है यह जो सुही नजर आ रही है यह जो सुही का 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 से आपने गाज की हाइट चेक करनी है गाज के हाइट अगर आपके गाज की सुही ज्यादा नीचे हो तो आपने यह वाला पेच यहां पर पेच लगा है यह वाला यह पेच इसमें गाज का पेच लगा है तो यह पेच आपने लूज करना है लूज करके आपने गाज को ओपर आपने मिशीन को बिलकुल नीचे का लेना है सिदा का लेना है सिदा करके फिर आपने यहां से चिटल की टामिंग करनी है तो चिटल की टामिंग आपने इस पर के से करनी है जो और बूरiche यहां से आपने घुमाद़ लाः चेक करना है कि जो सिछितल की जीतल की ज Allी हो कई जो । यह जीनुक्षा के उपडु वाला जुए कैप है उसके बिल्कुल दर्मयान से गुज़ए तो आपने घौप बिल्कुल नीचे काifie नहीं निचे की तरफ करके जब उपर की तरफ गाज़ आ रहा हो तो आपने ये चेक चच करना है जो शिटल की ये ओली नोक ये नोक ये स्विख के उपल वी जो गैप होता है गैप के बिल्कुल तुम्याँ से गुज़ए तो आपने इस त्रीक्च से शिटल की यहां से टैमिंग करने ये वाला पेच आपने लोज करना है ये जो पेच लगाए ये वाला भी आपने पेच लोज करना है और शिटल के तीन पेच आपने लोज करना है ये वाला ये तीन पेच आपने लोज करके आपने शिटल की टैमिंग अच्छी तरीके से काल और ना वरना आपको शिटल जल्दी खराब हो जाएगा तो आपने इस तर्फिके से टैमिंग करनी अगर ट्राइगा ना साथ टक्राइगा तो आपकी मचीन बार बार दागा भी तोड़ेगी और शिटल भी जल्दी खराब हो जाएगा और ज्यादा फासला भी निडखना कि शिटल गाएगा और सुई के सुई के दरमयाँ ज्यादा फासला होगा तो आप मचीन दागा भी तोड़ेगी और टाप भी करेगी तो इस तरीके से आपने शिटल और गास की टैमिंग कर लेनी है तो फिर आपने वापस निडल प्लेट को लगा लेना है लगा कर वापस पे दियो में हो के लाप